नमस्कार दर्सकों श्री शिवाय नमस्तु ब्यम पूजनी स्री पंडित प्रदीप जी मिस्राद्वारा कथा में कहे गए कुछ वाक्य आप तक पहुंचा रहे हैं कि कोई कमी नहीं छोड़ेंगी इसके लिए आपको दो चौमुखी दीपक बनाने हैं दीपक की बाती लंबी होनी चाहिए चार बातियां होनी चाहिए बिल्कुल इस तरीके से दिखाया गया है सेम ऐसी ही बाती आपको लगानी है और याद रहे दोनों दीपक में गाए के घीं से ही प्रजुलित होने चाहिए यानि गाए के घीं ही होना चाहिए दोनों दीपक में आप इन दोनों दीपक को शाम के समय सुर्यास्त होने के बाद साथ से साड़े साथ बजे के बीच में आपको यहा कारे करना है, मानेता है कि इस दिन रविवार के दिन यहा उपाय करा जाएगा, तो माता लख्ष में आप पर बहुत जल्ग प्रसन होंगी, शाम को आप अपने घर के सबसे बाहर वाले गेट पर जाएं, में गेट जिसे कहा जाता है, वहाँ पर जाकर आपको वही जाकर दोनों दीपक को प्रजवलित करना है, चोव मुखी दीपक होने चाहिए, इस बात का ध्यान रखें, यहा कारे आपको शाम को ही करना है, रविवार के दिन आप यहा कारे करें, आपको सुक समर्दी और धन की जरूर प्राप्ति होगी, तो दर्शकों, आप लोगों तक हम पूझने स्री पंडित प्रदीप जी मिस्रा दोरा, शिव महापुरान के दोरान, कहे गई कुछ उपाय और कुछ अच्छे वचन आप तक पहुँचा रहे हैं, अगर आप हमारे इन वीडियों से संतुष्ट हैं, तो हमारे वीडियों को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, हमारे चैनल को अधिक से अधिक लोगों तक पहुचाईएगा, लाइक कीजिएगा, और इन छोटे छोटे उपायों से अपने जीवन को सार्थक बनाने की कोशिश कीजिएगा, अगर आपको जो भी परिशानिया आ रही हैं, आप हमें क कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, पूरी कोशिश करेंगे कि आप तक प्रदीब जी मिस्रा दौरा कहे गए उपाये जरूर पहुचाएं, तो दर्शकों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सब्सक्राइब पर क्लिक कीजिए, उसके बगल में ब के शिवाये नमस्तु बें